हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel HR academy पर। तो आपको पता है हमने फर्स्ट पार्ट कवर कर लिया था, ठीक है। तो ये हमारा सेकंड पार्ट है जिसमें हम स्टार्ट करने वाले हैं कि जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी ये क्या थी, ये किस तरीके से, ठीक है, ये कर वर पहुंचा रही थी। तो हमने इसमें पढ़ेंगे जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी ना, ये कहाँ से आई थी आपको पता होगा। तो इंग्लैंड की कंपनी थी, ठीक है, ईस्ट इंडिया कंपनी। तो आपको पता है इंग्लैंड की एक कंपनी थी। अब क्या हो रहा था दोस्तों, जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी एक ऐसी, एकमात्र ऐसी कंपनी थी जो भारत और चीन से व्यापार करती थी। बाकी जो और कंपनियां थी उनको अनुमति नहीं मिली थी। तो आपको पता है एक कंपनी व्यापार कर रही है तो बाकी कंपनियां तो जलेगी। तो बाकी कंपनियां बोलने लग गई, ईस्ट इंडिया कंपनी की आलोचना करने लग गई। दोस्तों क्या करने लग गई? आलोचना। आलोचना जब ये करने लगी तो इसने बोला कि पर्याप्त मात्रा में, पर्याप्त मात्रा में कर कहाँ नहीं पहुंच रहा? इंग्लैंड। तो फर्स्ट पॉइंट क्या आता है हमारा कि और कंपनियों द्वारा क्या करी गई, इंग्लैंड जो ईस्ट इंडिया कंपनी है उसकी आलोचना करी गई और क्या कहा गया कि पर्याप्त मात्रा में कर नहीं पहुंचा रही। कहाँ नहीं पहुंचा रही? इंग्लैंड। तो फर्स्ट पॉइंट हमारा बनता है कि पर्याप्त मात्रा में कर नहीं पहुंचा रही थी। और दूसरा पॉइंट ये बनता है कि जो ईस्ट इंडिया कंपनी के अधिकारी है उनका लालच और भ्रष्टाचार बहुत ज़्यादा बढ़ता जा रहा है, ठीक है। दूसरा पॉइंट क्या बोला, ईस्ट इंडिया कंपनी का लालच प्लस में आप क्या बोल सकते हैं, भ्रष्टाचार बहुत ज़्यादा बढ़ता जा रहा है ईस्ट इंडिया कंपनी का। तो ये आलोचना हो रही थी किसकी, ईस्ट इंडिया कंपनी की। अभी मैंने बताया आलोचना कौन कर रही थी, बाकी और कंपनियां। और कहा गया कि ये बहुत ज़्यादा शोषण कर रही है किसानों और जमींदारों का, ये बहुत ज़्यादा शोषण कर रही है किसानों और जमींदारों का। तो ये सब बातें रखी गई दोस्तों और कंपनियों द्वारा। तो इस तरीके से ईस्ट इंडिया कंपनी की क्या करी गई, आलोचना करी गई। तो इसी बीच क्या हुआ, ये जब चीज़ें सामने आने लगी तो ब्रिटिश पार्लियामेंट क्या करने लगी, बहुत ज़्यादा ध्यान देने लग गई किस पे, ईस्ट इंडिया कंपनी पे। और बहुत सारी रिपोर्टें मंगाई यहाँ से, ईस्ट इंडिया कंपनी से बहुत सारी रिपोर्टें करी गई कि तुम भारत से जितनी भी रिपोर्टें बना रहे हो कहाँ पे भेजो, इंग्लैंड में। तो दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट रिपोर्ट अभी हम पढ़ेंगे, इसमें से सबसे बहुत सारी रिपोर्टें गई, तो सबसे इंपॉर्टेंट रिपोर्ट कौन सी थी, पांचवी रिपोर्ट। तो ये आपकी जो पेश की गई थी वो 1813 में पेश की गई थी ब्रिटिश संसद में दोस्तों। ब्रिटिश संसद में इसको 1813 में पेश किया गया। 1813 में ब्रिटिश संसद में पांचवी रिपोर्ट को पेश किया गया। ये बनाई किसने थी, तो आप इसको बोल सकते हो प्रवर समिति द्वारा इसे बनाया गया था दोस्तों। प्रवर समिति द्वारा इसको बनाया गया दोस्तों।
प्रवर प्रवर समिति ने रिपोर्ट तैयार करी और 1813 में ब्रिटिश संसद में पेश हुई। अब इसके अंदर 1002 पृष्ठ थे, यानी 1002 पेज थे इसके अंदर दोस्तों, 1002 पेजेस की रिपोर्ट थी, जिसमें से सिर्फ 800 पेजेस, जिसमें से सिर्फ 800 पेजेस में क्या लिखा हुआ था, किसानों और जमींदारों की अर्जियां लिखी हुई थी। किसानों प्लस जमींदारों की क्या लिखी हुई थी, अर्जियां लिखी हुई थी इसमें। तो दोस्तों हमने क्या पढ़ा, जो आपकी ईस्ट इंडिया कंपनी थी उसकी बहुत ज़्यादा आलोचना हुई और कंपनी आलोचना कर रही थी, कह रही थी पर्याप्त मात्रा में कर इंग्लैंड नहीं पहुंचा रही है, ज़मींदार किसानों का बहुत ज़्यादा शोषण कर रही है। तो ये हमने पढ़ा। और दूसरे में हमने पढ़ा बहुत सारी रिपोर्टें तैयार हो रही थी, जिसमें से सबसे इंपॉर्टेंट रिपोर्ट कौन सी थी, पांचवी रिपोर्ट, और ये प्रवर समिति द्वारा बनाई गई थी, ठीक है। 1813 में इसको ब्रिटिश संसद में पेश किया गया। 1002 पेजेस थे इसके अंदर और 800 पेजेस में सिर्फ ज़मींदार और किसानों की अर्जियाँ लिखी हुई थी। उस अर्जियों में ये लिखा हुआ था कि आ, इस टाइम हमारी क्या नहीं हो पाई है, कृषि नहीं हो पाई है अकाल के कारण, या ये बहुत सारे और ऐसे कारण थे जिस कारण कृषि नहीं हो पा रही थी। तो उन्होंने बहुत सारी अर्जियाँ लिखी कि हमारा इस बार कर माफ़ कर दीजिए, परंतु इसमें कोई छूट नहीं मिली, कर को एकदम फिक्स कर दिया गया था। पढ़ा था ना इस्तेमाल बनता, उसमें कर को एकदम फिक्स कर दिया गया था, जिस कारण कर में कोई माफ़ी नहीं मिली। और इसमें जमींदारों द्वारा जो हथकंडों का प्रयोग करते थे ना जमींदार, तो जमींदारों द्वारा जो भी हथकंडों का प्रयोग किया गया था वो भी इसमें लिखा गया था। नीलामी से बचने के लिए वो हथकंडों का प्रयोग करते थे, ऑक्शन से बचने के लिए, ठीक है। तो उस हथकंडों का, उस हथकंडों के बारे में भी पांचवी रिपोर्ट में लिखा गया था। तो दोस्तों पांचवी रिपोर्ट आपको अच्छे से समझ आ गई कि पांचवी रिपोर्ट में क्या लिखा हुआ था। 1813 में ब्रिटिश संसद में पेश हुई थी, रिवीजन करा रहा हूँ, ठीक है। 1002 पेजेस थे, 800 पेजेस में सिर्फ जमींदारों और किसानों की अर्जियाँ लिखी हुई थी और जमींदार द्वारा जो नीलामी से बच करने के लिए हथकंडे यूज़ करे गए थे वो भी इसमें लिखे हुए थे। तो आपको दोनों चीज़ें अच्छे से क्लियर हो गई होगी। तो पिछला जो पार्ट था, पार्ट फर्स्ट था, तो उसमें मैंने छोड़ा था कि हम एक हीरो के बारे में बात करने वाले, एक हीरो की एंट्री होने वाली है। तो दोस्तों इसमें एक हीरो की एंट्री, तो दोस्तों हम बात करने वाले थे, इसमें एक हीरो की एंट्री होने वाली थी। तो जो हीरो था उसका नाम क्या था दोस्तों, उसका नाम था जोतदार। अब क्या होता है, हमने सबसे पहले पढ़ा था सबसे टॉप पे कौन था आपका, सबसे टॉप पे ईस्ट इंडिया कंपनी, जमींदार और किसान। किसान से थोड़ा सा ऊपर था ये जोतदार और जमींदार से नीचे, ठीक है। जो जमींदार हुआ करते थे वो शहर में रहा करते थे और जो जोतदार होते थे वो गाँव में रहते थे। तो आपको ही पता होगा सबसे ज्यादा गाँव पे पकड़ किसकी होगी, जोतदार की, ठीक है। तो किसान भी बहुत ज़्यादा इसका सपोर्ट किया करते थे। अब इनका उदय कब हुआ, तो इनका उदय जो हुआ था वो आपकी 18वीं शताब्दी में हुआ था।
अट्ठारहवीं शताब्दी में क्या हुआ था इनका उदय। और इनके पास बहुत ज़्यादा बड़ी-बड़ी ज़मीनें थी जिसको मिल्कियत बोला गया, ठीक है, बड़ी-बड़ी ज़मीनों की ज़मीनें थी जिसको क्या बोला गया दोस्तों, मिल्कियत। बड़ी-बड़ी ज़मीनों को मिल्कियत बोला गया। और प्लस में इनको धनी किसान भी बोलते थे, ठीक है। अठारहवीं शताब्दी में धनी किसानों का क्या हुआ, उदय। इन धनी किसानों का उदय हुआ, बड़ी-बड़ी ज़मीनें थी और व्यापार पे पूरी तरह, जो व्यापार था ना, जो गांव में व्यापार होता था, गांव में व्यापार होता था, उस पे पूरी तरीके से कब्जा था, गांव के व्यापार पे कब्जा था, किसानों का फुल समर्थन था इन्हें। किसान फुल सपोर्ट करते थे किसको, जोतदार को हर चीज़ में, क्योंकि ये गांव में रहते थे, ठीक है, और जमींदार कहाँ रहते थे, शहरों में। तो किसान फुल सपोर्ट करते थे और ये साहूकारों के कार्य भी करते थे दोस्तों। तो ये साहूकारों के, और आप बोलोगे साहूकारों के कार्य क्या होते हैं, तो आपको भी पता है, लोन वोन देना, ठीक है, ब्याज पे पैसे देना। तो ये साहूकारों के उस टाइम कार्य हुआ करते थे और इनके पास खुद की सेना हुआ करती थी। तो आपको भी पता है जमींदारों के पास खुद की सेना नहीं है, परंतु इनके पास खुद की सेना है, तो ये बहुत ज़्यादा पावरफुल हुआ करते थे, ठीक है, जोतदार। अब हम और पॉइंट्स की चर्चा कर लेते हैं, जैसे इनको क्या बोला जाता था, कई कई जगह पे इनको हवलदार, गांटीदार, मंडल नाम से पुकारा जाता था। हवलदार, गांटीदार, मंडल। और क्या हुआ था, ये बहुत ज़्यादा उत्तरी बंगाल, जैसे आपका बंगाल है तो बंगाल का जो उत्तरी साइड है, उत्तरी साइड में बहुत ज़्यादा शक्तिशाली हो गए थे। उत्तरी बंगाल में ये बहुत ज़्यादा क्या थे, पावरफुल। तो आपको एकदम सारी चीज़ें टिप पे हो रही होगी। फर्स्ट पार्ट एकदम आपको टिप पे, सेकंड में हमने पढ़ा ईस्ट इंडिया कंपनी के बारे में जाना, ठीक है, किस तरीके से आलोचना हुई थी, प्लस में हमने जाना पांचवी रिपोर्ट के बारे में, ठीक है। पांचवी रिपोर्ट के अंदर 1002 पेज थे, आठ सौ, एक हज़ार दो में से 800 पेजेस में सिर्फ किसानों और जमींदारों की अर्जियाँ लिखी हुई थी दोस्तों, ठीक है। उसके बाद हमने पढ़ा कि उसमें जमींदारों द्वारा हथकंडे यूज़ करे जाते थे, वो भी लिखे हुए थे, ठीक है, नीलामी के वक्त। और बहुत सारे कलेक्टरों की रिपोर्ट शामिल थी उसमें, बहुत सारे कलेक्टर ऐसे थे जिनकी रिपोर्ट पांचवी रिपोर्ट में शामिल थी। तो सारी चीज़ें आपको एकदम टिप पे हो गई होगी। फिर हमने जोतदार के बारे में जाना, जोतदारों का अट्ठारहवीं शताब्दी में उदय हुआ था, ठीक है, और इनके पास बड़ी-बड़ी ज़मीनें थी, धनी किसान थे ये, जिनको मिल्कियत बोला जाता था बड़ी-बड़ी ज़मीनों को, और प्लस में इनको हवलदार, गांटीदार, मंडल बोला जाता था अलग-अलग जगहों पे, और ये बहुत ज़्यादा पावरफुल थे। कहाँ पे, उत्तरी बंगाल में। पावरफुल क्यों थे, क्योंकि किसानों का समर्थन था इनके पास, व्यापार पे पूरी तरीके से कब्जा था, साहूकारों के कार्य करते थे ये, ठीक है, और इनके पास खुद की आर्मी थी। तो आपके बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि 18वीं शताब्दी में धनी किसानों के बारे में चर्चा कीजिए, ठीक है, या फिर वो धनी किसान कैसे बने, ठीक है, इन सब चीज़ों के बारे में आपसे पूछा जा सकता है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है आपको जोतदार को लेके, ठीक है।
तो एकदम चैप्टर एकदम टिप पे करा रहा हूँ, एकदम सारी चीजें आपको टिप पे हो जाएगी, ठीक है। अब हम बात करते हैं, आपके बुक में हेडिंग दे रखी हुई कुदाल और हल, ठीक है। तो सबसे पहले बात करेंगे कुदाल। कुदाल जो है ना दोस्तों, ये पहाड़ी जनजाति का चिन्ह है। अब ये जो पहाड़ी जनजाति थी ये कहाँ रहती थी दोस्तों, तो ये बोलेंगे हम राजमहल की पहाड़ियाँ। बंगाल की बात हो रही है, अभी तक बंगाल की बात कर रहे हैं, ठीक है ना। पूरी तरीके से बंगाल का डीपली पढ़ेंगे, फिर थोड़ा सा रेतीवाड़ी सिस्टम दे रखा है, ठीक है ना। तो ये कहाँ पे है, राजमहल की पहाड़ी, ये बंगाल के अंदर ये दोस्तों राजमहल की पहाड़ी। तो क्या होता था, ये पहाड़ी जनजाति, ठीक है, ये एक जनजाति है। तो इसमें क्या होता था, ये अपना जीवन निर्वाह कैसे करते थे, तो इस चीज पे बात करेंगे कि अपना जीवन निर्वाह कैसे करते थे। तो आपको पता है जीवन निर्वाह क्या करते थे, झूम खेती करते थे। अब आप बोलोगे झूम खेती क्या होता है, तो झूम झूम के खेती करना, नाच नाच के खेती करना, ठीक है। तो कौन सी खेती करते थे, झूम खेती, झूम झूम के खेती करते थे, नाच नाच के, ठीक है। झूम खेती का मतलब इधर थोड़ी सी खेती करते थे, जब जमीन बंजर हो जाती थी दूसरी जगह, तीसरी जगह, चौथी जगह, जब जमीन उपजाऊ होती थी तो यहाँ जाया करते थे। मतलब ये व्यापार वगैरह के लिए खेती नहीं, सिर्फ अपना खाया और आराम से सो गए, ठीक है, पेट फुला गए, इस चीज़ की खेती करते थे। और खेती में क्या उगाते थे, तो दाल, ज्वार, बाजरा, तो ये इसको उगाया करते थे, दाल ज्वार बाजरा को। प्लस में ये दो पेड़ों के बीच में रहा करते थे। अब आपसे मेरा यही क्वेश्चन है, कमेंट सेशन में आंसर देना कि दो पेड़ों के बीच में ही क्यों रहते थे और दो इमली के पेड़ों के बीच में रहते थे? भाई नीम के पेड़ों के बीच में रह लेते, आम के पेड़ों के, इमली के पेड़ के बीच में क्यों रहते थे, ठीक है। तो इस बात का आंसर आपको कमेंट में बताना है कि दो इमली के पेड़ों के नीचे क्यों रहते थे। और ये रेशम के कीड़ों का व्यापार करते थे, उसको पालते थे दोस्तों, ठीक है, रेशम के कीड़े, ठीक है, इसका ये व्यापार करते थे, उनको पाला करते थे। तो इस तरीके से इनका क्या होता था, जीवन निर्वाह होता था। अब हम बात करने वाले हैं, इनका एक होता था मुखिया, ठीक है, पहाड़ी जनजाति, पहाड़ी जनजाति के बारे में बात कर रहे हैं, इनका भी एक कौन होता है, मुखिया। अब ये मुखिया क्या है, इस मुखिया का कार्य क्या होता था, जब भी ये क्या करता था, अपनी जाति के बीच शांति और न्याय बना के रखता था। शांति प्लस क्या बनाता था, न्याय, ये बनाए रखता था अपनी पहाड़ी जनजाति के बीच। और ये क्या करता था, अगर बाहरी बाहरी मैदानी इलाकों में क्या करता था, जब आक्रमण करता था, उनसे जब लड़ाई हो जाती थी तो अपनी जाति का क्या करता था, नेतृत्व करता था। तो ये जब हमला करते थे ना, पहाड़ी जनजाति अगर किसी मैदानी इलाके में हमला करती है तो दो कारणों से करती थी ये। क्या बताया मैंने, मैदानी इलाकों में हमला करती थी तो दो कारणों से ये क्या करती थी, अटैक करती थी। दो कारण में से सबसे पहला कारण ये आता है कि जब इसके संसाधन खत्म हो जाते थे, संसाधनों की क्या करते हैं, संसाधनों की कमी जब पड़ती थी जब करती थी, और दूसरा अपना वर्चस्व को दिखाने के लिए अपने, ठीक है, अपनी पावर को शो करने के लिए क्या करती थी, वहां पे अटैक करती थी मैदानी इलाकों पर। और मैदानी इलाके इस चीज़ को क्या करते थे, शांति बनाए रखने के लिए इनको पैसे देते थे। तो इस तरीके से पहाड़ी जनजाति का हिसाब किताब चलता था दोस्तों। आपको अच्छी तरीके से सारी चीज़ें क्लियर हो गई होगी, ठीक है, पहाड़ी जनजाति की ये सारी चीज़ें थी। अब हम बात करेंगे कि आपको पता है उन्होंने जमींदारों को नहीं छोड़ा, अंग्रेजों ने किसानों को नहीं छोड़ा, तो इनको छोड़ देंगे नहीं। तो अब क्या करा इन्होंने, इन पे अटैक करना स्टार्ट कर दिया पहाड़ी जनजाति के। पहले तो पहाड़ी जनजाति को बहुत ज़्यादा समझाया, उसके बाद अंग्रेजों का क्या प्रभाव पड़ा पहाड़ी जनजाति के, तो नेक्स्ट टॉपिक हमारा वही है, ठीक है। और दोस्तों ये क्या करते थे, एक पॉइंट और रह गया, ये व्यापारियों से भी, जो व्यापारी जंगल से गुजरते थे उनसे क्या लेते थे, टैक्स लेते थे। जंगलों से गुजरने वाले व्यापारियों से क्या लेते थे, टैक्स लेते थे। तो इस तरीके से पहाड़ी जनजातियों का सिस्टम जो था वो चलता था दोस्तों। तो सारी चीज़ें आपको क्लियर हो गई होगी। अब नेक्स्ट टॉपिक हमारा कौन सा आता है कि अंग्रेजों का क्या प्रभाव पड़ा पहाड़ी जनजाति पे। अंग्रेजों का पहाड़ी जनजाति क्या इफेक्ट पड़ा, क्या प्रभाव पड़ा, इस बारे में चर्चा करेंगे। तो दोस्तों क्या हुआ 18वीं शताब्दी के अंतिम समय में, क्या 18वीं शताब्दी, 18वीं शताब्दी के अंतिम दशकों में क्या हुआ, इसने अपने अंटर फंटर भेजना स्टार्ट कर दिया। किन्होंने, अंग्रेजों ने। अंग्रेजों ने क्या करा, अपने लोगों को भेजा और जंगलों की कटाई स्टार्ट करा दी। कौन से जंगलों की, राजमहल के पहाड़ी के जंगलों की, ठीक है, जंगलों की कटाई उसने स्टार्ट करवा दी। अब क्या हुआ, जैसे जंगलों की कटाई हो रही है, पहाड़ी जनजाति कहाँ जाती जा रही है, थोड़ी अंदर की तरफ, अंदर की तरफ जाती जा रही है। अब इन्होंने क्या बोला, जब जंगल की कटाई स्टार्ट कराई तो बोला गया अंग्रेजों की तरफ से कि तुम क्या करो, खेती करना स्टार्ट कर दो, ठीक है। कौन सी खेती, परमानेंट खेती, ठीक है, झूम खेती नहीं, परमानेंट खेती। फिर हम क्या लेंगे, तुमसे टैक्स लिया करेंगे। पहाड़ी जनजाति ने साफ मना कर दिया, हम परमानेंट खेती नहीं करेंगे। तो इनको बोला गया, कई नामों से जाना गया, तो इनको बोला गया बर्बर, बर्बर उपद्रवी, बर्बर उपद्रवी असभ्य है। तो इन नामों से इनको पुकारा गया, ठीक है। अंग्रेज यही बोलते थे ये असभ्य है, बर्बर है, उपद्रवी है, ठीक है, इन नामों से इनको पुकारा गया। और प्लस में क्या हुआ, अब अंग्रेजों ने इनको 1760 के दशक में मारने की नीति बनाई। अंग्रेजों की बात नहीं सुन रहे तो अंग्रेज इनको छोड़ेंगे, अंग्रेजों ने उन्हें नहीं छोड़ा तो इनको क्यों छोड़ेंगे। इन्होंने 1760 के दशक में क्या करा, पहाड़ी जनजाति को मारने की नीति बनाई दोस्तों।
मारने की नीति बनाई। और आपको लगता है ये इनको मार देंगे? पहाड़ के जो पहाड़ का रास्ता है वो सबसे ज़्यादा पहाड़ी जनजाति को पता है या फिर इनको पता है? तो पहाड़ी जनजाति इधर उधर भाग जाती थी, छुप जाती थी, ये पहाड़ी जनजाति को नहीं ढूंढ पाए, इसमें ये क्या हो गए? असफल। अब जैसे ही उन्हें पता लगा कि हमें मारना चाह रहे, जैसे पहाड़ी जनजाति को पता लगा कि हमें मारना चाह रहे, पहाड़ी जनजाति ने अटैक स्टार्ट कर दिए। कहाँ पे? मैदानी इलाकों पे। जैसे ही उन्होंने मैदानी इलाकों पे अटैक स्टार्ट कर दिया, अब अंग्रेजों की हवा टाइट हो गई दोस्तों। 1780 के दशक में, 1770 सॉरी 1770 के दशक में, 1770 के दशक में क्या होता है, भागलपुर का कलेक्टर, भागलपुर के जो आपके कलेक्टर थे उनका नाम था अगस्तस क्वींसलैंड। क्या नाम था? अगस्तस, अगस्तस क्वींसलैंड। अब क्या होता है दोस्तों, 1770 के दशक में भागलपुर के कलेक्टर अगस्तस क्वींसलैंड क्या बोलते हैं, तुम हमले रोक दो। किनको बोलते हैं? पहाड़ी जनजाति को। हवा टाइट हो गई अंग्रेजों की, बोलते हैं हमले रोक दो, हम तुम्हें क्या देंगे? टैक्स देंगे। इन्होंने शांति की नीति को प्रस्तावित करा। शांति की नीति को क्या करा इन्होंने? प्रस्तावित। यानी इन्होंने क्या बोला, तुम अब अटैक रोक दो, हम तुम्हें क्या देंगे इसके बदले? टैक्स देंगे। परंतु बहुत सारे ऐसे मुखिया थे जिन्होंने टैक्स लेने से मना कर दिया, और जिस मुखिया ने टैक्स लेने से कोशिश, टैक्स लेने की हल्की सी भी कोशिश की, उसको उसकी मुखिया के पद से हटा दिया गया। जिसने टैक्स लिया उसको उसके पद से हटा दिया, और बाकी बहुत सारे मुखिया ने टैक्स लेने से मना कर दिया। ठीक है, टैक्स लेने से क्या कर दिया था? मना कर दिया था। किन्होंने? बहुत सारे मुखियाओं ने। और जिसने टैक्स लेने की कोशिश की उसको उसकी गद्दी से हटा दिया गया। तो अच्छे से आपको ईस्ट इंडिया कंपनी के बारे में, प्लस में पहाड़ी जनजाति के बारे में सारी चीज़ें आपको क्लियर हो गई होगी। हमने ईस्ट इंडिया कंपनी के बारे में पढ़ा, फिर पांचवी रिपोर्ट के बारे में पढ़ा, फिर हमने किसके बारे में पढ़ा? जोतदारों के बारे में पढ़ा दोस्तों, फिर हमने पढ़ा ईस्ट इंडिया और आपकी पहाड़ी जनजाति के बारे में। तो आपको सारी चीज़ें इसमें अच्छे से क्लियर हो गई होगी। ये आपकी पांचवी रिपोर्ट आती है दोस्तों। इसमें मैंने बताया था जमींदारों द्वारा क्या हथकंडे अपनाए जाते थे, और इसमें मैंने एक पॉइंट और बताया था कि सभी कलेक्टरों की रिपोर्ट इसमें शामिल थी। सभी जो आपके कलेक्टर थे की जो रिपोर्ट थी वो इसमें शामिल थी दोस्तों। सारी चीज़ें आपको अच्छे से क्लियर हो रही होगी, ठीक है ना। अच्छे से चीज़ें एकदम टिप पे हो जाएगी, आपको टेंशन लेने की बात नहीं है, ठीक है। वादा एकदम पक्का रहेगा मेरा।
अब हम स्टार्ट करते हैं, जैसे ये जो पहाड़ी जनजाति थी, अब क्या था, जो पहाड़ी जनजाति, पहाड़ी जनजाति क्या हो रही है, बहुत ज्यादा परेशान हो रही है किससे, ईस्ट इंडिया कंपनी से। अब क्या होती है, बुकानन नाम का एक अधिकारी होता है, ये क्या करता है, राजमहल की पहाड़ी का दौरा करता है। बुकानन ये क्या करता है दोस्तों, राजमहल की पहाड़ी का दौरा करता है और ये होता है एक चिकित्सक, यानी क्या होता है, एक डॉक्टर, ठीक है, ये एक चिकित्सक होता है। अब ये क्या करता है, जो बुकानन होता है राजमहल की पहाड़ी की तरफ जाता है और जो जो ये चीजें देखता है उसको क्या करता है, अपनी नोट, और जो अपनी एक डायरी होती है, एक डायरी लेके जाता है, उसमें क्या करता है, नोट करता है सभी चीजों को। ये क्या करता है, जो भी वहां पे देखता है, परखता है, उसको क्या करता है, डायरी में, अपनी डायरी में उसका क्या करता है, वर्णन करता है, ठीक है। सभी चीजों का वर्णन अपनी डायरी के अंदर करता है। और ये डायरी के अंदर क्या लिखता है, ये डायरी के अंदर लिखता है, फर्स्ट पॉइंट लिखता है डायरी के अंदर, ये डायरी के अंदर लिखता है कि जो आपके ईस्ट इंडिया, जो उनका व्यवहार है ना, पहाड़ी जनजाति का व्यवहार, वो कैसा है, शत्रुतापूर्ण। पहाड़ी जनजाति का व्यवहार कैसा है, शत्रुतापूर्ण। प्लस में सेकंड पॉइंट ये लिखता है कि यहाँ पे कम ही यात्री आने की कोशिश करते हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ के लोगों का व्यवहार कैसा है, शत्रुतापूर्ण, ठीक है। तो यहाँ पे कम यात्री आने की क्या कर सकते हैं, कोशिश कर सकते हैं, कम यात्री ही आ सकते हैं। तो ये चीजें कौन वर्णन करता है, बुकानन। इनका व्यवहार सतर्कतापूर्ण है और प्लस में कम यात्री आने की यहाँ पे कोशिश कर सकते हैं क्योंकि उनका व्यवहार कैसा है, गुस्से वाला। और तीसरा पॉइंट वो लिखता है कि जो हमारे जो ये पहाड़ी जनजाति ना, उनके दिमाग में भरा हुआ है कि वो अंग्रेजों को एक ऐसी शक्ति के रूप में देखते हैं। कौन? पहाड़ी जनजाति अंग्रेजों को एक ऐसी शक्ति के रूप में देखती है जो उनके कल्चर को खत्म कर दे, कर सकती है, ठीक है। तो आपको तीसरा पॉइंट समझ आया, वो क्या करती है, ऐसी शक्ति के रूप में देखते हैं अंग्रेजों को जो उनके कल्चर को क्या कर सकती है, खत्म कर सकती है, उनकी संस्कृति को क्या कर सकती है, खत्म, नुकसान पहुंचा सकती है। तो ये तीन पॉइंट बुकानन क्या करता है, अपनी डायरी में इसका वर्णन करता है, वो चीजें परखता है और उसको लिखता है, ठीक है। तो आपको सारी चीजें एकदम अच्छे से क्लियर हो गई होगी। और ये फ्रांसीसी चिकित्सक था, ठीक है दोस्तों, ये फ्रांसीसी चिकित्सक था। और उसके बाद ये सारी चीज़ें थी जो बुकानन क्या करता है, अपनी डायरी में लिखता है। तो आपको सारी चीज़ें लाइन से क्लियर हो रही है। अब हमने वहाँ पे पढ़ा था कुदाल वर्सेस हल। कुदाल तो पहाड़ी जनजाति का चिन्ह था, ठीक है, जिससे खेती करते थे। एक होता है हल, वो चंद, वो भी एक जनजाति थी जिसका नाम था संथाल जनजाति, वो भी क्या था, उनका चिन्ह। जैसे संथालों का चिन्ह क्या है, हल, तो पहाड़ी जनजाति का चिन्ह क्या था, कुदाल। तो आपको सारी चीज़ें अच्छे से क्लियर हो रही है, ठीक है ना। अब हम बात करते हैं किसके बारे में, हल के बारे में। हल थोड़ा अजीब सा बन गया, ठीक है, ये वो वाला हल मत समझना इसे, आ जाओ। हल, ये हल किसका था दोस्तों, अभी मैंने बताया संथालों का।
अब जो संथाल थे ना, ये क्या कर रहे थे 1780 के दशक में, पहले आपको स्टोरी बता देता हूँ क्या होता था। ये संथाल बंगाल में धीरे धीरे 1780 के दशक में प्रवेश कर रहे हैं। अभी जैसे शुरुआत में प्रवेश करते थे, क्या करते थे, जमींदारों के अंडर क्या करते थे, किराए पे खेती करते थे, नहीं भाड़े पे खेती करते थे। मतलब एक दिन आए तीन सौ रुपये मिल गए, कर दी खेती, ठीक है ना। इस तरीके से क्या करते थे, खेती करते थे। परंतु क्या हुआ, अंग्रेजों ने दिमाग लगाया। क्या दिमाग लगाया, हमने पहाड़ी इलाकों में क्या रखे थे, जंगल काट दिए थे। तो इन सभी को, जमींदारों को बोला गया जितने भी सारे संथाल हैं इनको कहाँ पे स्थानांतरित कर दो, स्थानांतरित यानी इसको कहाँ पे ट्रांसफर कर दो, सीधा का सीधा आपके पहाड़ी इलाकों में। तो पहाड़ी इलाकों में जब ये ट्रांसफर हो जाएंगे, इनसे खेती कराएंगे और अच्छा खासा कर हमें मिल जाएगा। तो ये दिमाग किसने लगाया, आपके अंग्रेजों ने। अंग्रेजों ने उनको शिफ्ट कर दिया वहाँ पे और उनको ज़मीन क्या कर दी, वो रिजर्व कर दी। रिजर्व कर दी तो उसको नाम दे दिया गया दामिने को। तो 1832 में जो उसको रिजर्व करी थी भूमि, उसको क्या बोला गया, दामिन ए को। तो उनको सीटें रिजर्व, वो जो आपकी ज़मीन थी उसको रिजर्व करा। उसके बाद अंग्रेजों ने क्या करा, उनसे खेती करवाई। अब अच्छे से खेती कर रहे थे बेचारे, चार पाँच साल फुल एकदम परमानेंट किसान बन गए बन गए थे और उनको आदर्श बासिंदे और सभ्य बोला गया। और आपको बताया था मैंने पहाड़ी जनजाति को क्या बोला था, असभ्य बोला था, ठीक है, उपद्रवी और बर्बर कहा गया था। पर इनको क्या बोला गया संथालों को, ये सभ्य है, आदर्श बासिंदे, ठीक है, इन नामों से इनको पुकारा गया। अब क्या हुआ, इनके जो 1820 में इनकी 1800 जो आपकी 30 में इनकी जनसंख्या थी, 20-30 के लगभग इनकी जनसंख्या, इनके गांव की जनसंख्या, इनके गांव थे 40 और इनकी जनसंख्या 3000 थी। परंतु 20 साल बाद यानी 1850 में इनमें चेंजेस आ गया, इनके गांव हो गए करीब आपके चौदह सौ तिहत्तर और इनकी जनसंख्या बयासी हज़ार हो गई। तो देख रहे हो दोस्तों कितनी ज़्यादा वृद्धि हो गई। इस कारण अंग्रेजों को क्या हुआ, थोड़ा सा लालच आया, इन्होंने बोला अब क्या कर दो, अब स्टार्ट कर दो आप इन पे क्या टैक्स को बढ़ा दो। उन्होंने क्या करा, पहाड़ी जनजाति पे टैक्स, ओ आपकी संथाल जनजाति पे टैक्स को बढ़ा दिया। जैसे ही टैक्स बढ़ा दोस्तों वही सिस्टम हो गया। आप रह रहे हो कमरे में दस हज़ार, दस हज़ार का किराया दे रहे हो, आप कमा कितने रहे हो, आठ हज़ार किराया भर दोगे नहीं। तो दोस्तों क्या हो गया, संथाल विद्रोह हो गया। अट्ठारह सौ पचपन से छप्पन में क्या हुआ, बहुत बड़ा विद्रोह हुआ, ठीक है। तो उस विद्रोह से चर्चा करने से पहले सारी चीज़ें आपको कंटेंट लिखवा दूं कि संथालों के बारे में हमने क्या क्या पढ़ा। तो संथालों को मैंने बताया था आदर्श बासिंदे प्लस सभ्य बोला गया था, आदर्श बासिंदे और प्लस में क्या बोला गया, सभ्य, ठीक है। अब क्या हो रहा था, ये कब 1760 में क्या कर रहे थे, प्रवेश कर रहे थे बंगाल के अंदर, और शुरुआत में भाड़े पे खेती करते थे, ठीक है। 1760 के दशक में बंगाल में क्या कर रहे थे, प्रवेश, बंगाल में क्या हो रहे थे, एंटर। अब जैसे बंगाल में प्रवेश कर रहे थे तो शुरुआत में क्या करते थे, खेती करते थे। किन पे, भाड़े पे, भाड़े पे खेती करते थे जमींदारों के अंडर। अब जब ये भाड़े पे खेती करते थे तो अंग्रेजों ने दिमाग लगाया और उसको स्थानांतरित कर दिया। संथालों को कहाँ पे स्थानांतरण कर दिया, राजमहल की पहाड़ियों पर। संथालों को ट्रांसफर कर दिया दोस्तों कहाँ पे, राजमहल की पहाड़ी पर।
अब जैसे इनको ट्रांसफर करा तो इनको क्या कर दी थी, वहां पे जमीन रिजर्व कर दी थी। जमीन क्या कर दी थी, रिजर्व। जमीन क्या कर दी थी, आरक्षित। और उसको एक नाम दे दिया गया दोस्तों, 1832 में करी थी, उसको एक नाम दे दिया गया दामिन ए को। तो ज़मीन को ये नाम दे दिया गया था 1832 में दामिन ए को। तो आपको अच्छी तरीके से चीज़ें क्लियर हो रही है, ठीक है ना। अब क्या हुआ, इन्होंने जैसी ज़मीन को रिजर्व कर दिया, इनकी जनसंख्या मैंने आपको बताई थी, इनकी जनसंख्या 1830 में, गांव की जनसंख्या कितनी थी, 40, 40 गांव थे बस इनके 1830 में, और इनकी जनसंख्या आप देखें तो 3000 इनकी जनसंख्या थी, ठीक है। अब इनकी जनसंख्या में देखो कैसे बदलाव आया। 1850 के अंदर इनके गांव हो गए 1473, प्लस इनकी जनसंख्या हो गई 82,000। ये देख के अंग्रेजों का मत्था हिल गया कि ये तो क्या हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा पैसे कमा रहे हैं, इन पे क्या कर दो, टैक्स बढ़ा दो। अंग्रेजों ने क्या कर दी, टैक्स में वृद्धि कर दी दोस्तों। अंग्रेजों ने टैक्स में क्या कर दिया, वृद्धि कर दी। अब जैसे ही अंग्रेजों ने टैक्स में वृद्धि करी, यहाँ पे क्या हो गया, संथाल विद्रोह हो गया, ठीक है। अच्छे से जिंदगी नहीं जी पा रहे थे तो संथालों ने क्या कर दिया, विद्रोह। तो आपसे कोई पूछे संथाल विद्रोह कब हुआ था, तो आपको पता है 1850 में इनकी जनसंख्या बढ़ गई थी, 5 साल ही बाद सं-, संथाल विद्रोह हो गया, 1855 और 56 के बीच ये विद्रोह स्टार्ट हुआ। अब जैसे ही विद्रोह स्टार्ट हो गया, आपको पता है अंग्रेजों के पास लेटेस्ट गन वगैरह थी, बट ये किससे लड़ रहे थे, तीर कमान वगैरह, ठीक है, इनसे विद्रोह कर रहे थे। और विद्रोह पता है आपको नॉर्मल जनजाति वगैरह कभी नहीं करते, हमेशा कोई ना कोई एक हेड होता है जो क्या करता है, विद्रोह को नेतृत्व करता है। तो 3-4 बंदे थे, उनके आपको नाम नोट करा रहा हूँ संथाल जनजाति के। एक थे आपके सिंधु मांझी, सिंधु मांझी हो गए, तिलका मांझी हो गए, और आपके बिरसा मुंडा। तो ये आपके जनजातियों के नाम है दोस्तों, बिरसा मुंडा और कांदू मुर्मू। तो आप मेरे साथ एक बार बोलेंगे आपको याद हो जाएगा, सिंधु मांझी, तिलका मांझी। अरे क्या बोला मैंने, सिंधु मांझी, तिलका मांझी, बिरसा मुंडा, कांदू मुर्मू। सिंधु मांझी, तिलका मांझी, बिरसा मुंडा, कांदू मुर्मू। ये चार बंदे क्या कर रहे थे, संथाल विद्रोह को नेतृत्व कर रहे थे। अब ये संथाल विद्रोह को नेतृत्व कर रहे थे अच्छी तरीके से, ठीक है। बट ये किस चीज से लड़ रहे थे, मैंने बताया आपको, तीर कमान वगैरह, हल वगैरह, ठीक है, इन चीजों से लड़ाई कर रहे थे। और इसमें क्या हो जाते हैं, ये हार जाते हैं, डिफीट कर जाते हैं, और इसमें अंग्रेज क्या हो जाते हैं, जीत जाते हैं। फिर इनको एक छोटा सा क्षेत्र दे दिया जाता है जिसका नाम था परगाना, परगना नामक क्षेत्र। वो इन, वो इनसे छीन ली जाती है वो जमीन दामिने को। फिर इनको एक छोटा सा क्षेत्र दे देते हैं, कौन सा, परगना नामक क्षेत्र दे दिया जाता है।
ये क्षेत्र इनको क्या कर दिया जाता है दोस्तों, दे दिया जाता है। इस क्षेत्र में फिर संथाल रहते हैं। तो ये हमने पूरी स्टोरी पढ़ ली, हमने शुरुआत से पढ़ा ईस्ट इंडिया कंपनी के बारे में, फिर पांचवी रिपोर्ट पेश हुई उसके बारे में पढ़ा, फिर हमने जोतदारों के बारे में पढ़ा, फिर इसके बाद हमने किसके बारे में पढ़ा, जो आपके कुदाल वर्सेस हर, कुदाल यानी किसका चिन्ह था, ये पहाड़ी जनजाति, पहाड़ी जनजाति का जीवन निर्वाह पढ़ लिया हमने। फिर हमने अंग्रेजों का क्या प्रभाव पड़ा पहाड़ी जनजाति पे, हमने ये पढ़ा। फिर हमने पढ़ा संथालों के बारे में, ठीक है, संथालों का जीवन कैसे चल रहा था, जब संथालों का जीवन बहुत अच्छा हो गया था तो अंग्रेजों का फिर दोबारा क्या प्रभाव पड़ा संथालों पर, और संथाल विद्रोह क्या था, सारी चीज़ें हमने अच्छे से क्लियर कर ली। अब हम पढ़ेंगे रेती। अब हमने बंगाल के बारे में अच्छे से सारी चीज़ें पढ़ ली, यही था बंगाल वाला सिस्टम। अब हम पढ़ेंगे रेतीवाड़ी सिस्टम। मैंने बताया था ना इस्तेमारी बंदोबस्त वाला बंगाल में लागू हुआ था, ये हमने डीपली पढ़ लिया, डीपली एकदम पढ़ने के लिए बोलता हूँ, डीपली पढ़ लिया। अब हम पढ़ेंगे रेतीवाड़ी सिस्टम, महालवाड़ी दे नहीं रखा सिलेबस में, अब हम पढ़ेंगे रेतीवाड़ी सिस्टम कि रेतीवाड़ी सिस्टम में क्या सिस्टम चल रहा था, ठीक है। तो अब हम बात करने वाले किसकी, रेतीवाड़ी सिस्टम। तो आप बताएंगे मेरे को कि रेत का अर्थ क्या होता है। तो मैंने बताया था रेत का अर्थ क्या होता है, किसान। तो इसमें सीधा किसानों से टैक्स लेते थे, जमींदार नहीं होते थे। इसको 1820 में टॉमस मुनरो द्वारा लागू किया गया था, ठीक है, और इसको दक्कन वाले क्षेत्र में लागू किया गया। इसके अंदर क्या होता है, किसानों से सीधा टैक्स लेते थे। अब इसमें क्या कर रहे थे, किसान वगैरह पे बहुत ज़्यादा कर्ज बढ़े जा रहा था। इसमें क्या हो रहा था, कर्ज में किसानों के ऊपर क्या हो रहा था, कर्ज बढ़े जा रहा था, कर्ज में वो क्या तले दबे जा रहे थे। क्यों, क्या हो रहा था वो ना कि क्या लेते थे, साहूकारों से कर्ज लेके किसको देते थे, ईस्ट इंडिया कंपनी को। अब साहूकारों से कर लिया उन्होंने, देखना सुनना ध्यान से, साहूकारों से लिया उन्होंने दस हजार, साहूकारों ने लिखा बीस हजार, ब्याज लगा के बता दिया एक लाख। वो बेचारा वो कर चुका नहीं पा रहा, एक एक लाख रुपए उस पर कर होता जा रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से वो कर से क्या हो रहे थे, तले दबे जा रहे थे, और कर को चुकाने के लिए वो किससे कर लेते थे, साहूकारों से, साहूकारों से कर ले रहे थे दोस्तों, ठीक है। अब क्या हुआ, जब ये साहूकारों से कर ले रहे थे तो इसी बीच क्या हुआ, 1861, अब ध्यान से ये स्टोरी सुनना। अब क्या होता है, साहूकारों से कर लेके किन का कर चुका रहे थे ये, ईस्ट इंडिया कंपनी का। ईस्ट इंडिया कंपनी का कर क्या कर रहे थे, चुका रहे थे। इसी बीच क्या होता है, 1861 में क्या होता है, गृह युद्ध। अमेरिका में क्या होता है दोस्तों, गृह युद्ध होता है। गृह युद्ध समझ गए होंगे, आपसी में राज्यों में क्या हो रहा था, वॉर हो रही थी। अब क्या हो रहा है, अमेरिका में क्या चल रहा है, गृह युद्ध। अब इधर तुम्हारा क्या है, ब्रिटेन। अब यहाँ पे गृह युद्ध हो रहा है, ये क्या लेता था इससे दोस्तों, कपास लेता था। कपास का व्यापार दोनों के बीच होता था। अब यहाँ पे गृह युद्ध हो रहा है, कपास दे देगा? नहीं देगा। जैसे आपसी आपके घर में मम्मी पापा की जैसे लड़ाई हो जाती है तो आप क्या करते हैं, कुछ बाहर सामान, जैसे आपसे कोई सामान लेने आता है कोई दोस्त, तो आप उसको भगा देते हो कि अभी घर में लड़ाई चल रही है, सामान नहीं दे सकता, जब लड़ाई सॉल्व हो जाएगी तब दूंगा, ठीक है। तो ऐसे ही यहाँ क्या हो रहा था, ब्रिटेन कपास लेता था अमेरिका से, गृह युद्ध हो गया, कपास नहीं ले पा रहा। अब ये एक ऐसे देश की तलाश कर रहा था जो इसको क्या दे सके, कपास। तो इसको क्या दिखा, प्यारा सा देश हमारा, ठीक है, छोटा सा बना रहा हूँ दोस्तों, ठीक है, तो ये मैप पे मत जाना, मैं बता रहा था, ठीक है। ये किस पे, किस पे कपास के लिए बोलने लग गया कि भारत हमें क्या दो कपास। ब्रिटेन ने क्या करा, सभी साहूकारों और जमींदारों को बोल दिया गया तुम इनको ज़मीनें वापस दो, इनको पैसे दो और इनसे कपास की खेती करवाओ। साहूकारों ने ज़मीनें दी, फुल पैसे दे रहे, किनको पैसे दे रहे हैं ये अब उनको, किसानों को। इन्होंने क्या करा, साहूकार प्लस साहूकारों ने क्या करने लग गया, जमीन प्लस पैसा देने लग गया। और ये किसको दे रहा है, ये किसानों को, कि तुम क्या करो, खेती करो आराम से। अब क्या हो रहा है, किसानों को एक नई उम्मीद जगी, किसानों के मन में एक नई उम्मीद दिखने लग गई। तो इन्होंने वो किसानों ने इसका फायदा उठाया और क्या करा, फुल मन लगा के उन्होंने खेती स्टार्ट कर दी। अब बेचारों ने मन लगा के खेती करी, परंतु क्या हुआ, इनकी स्थिति सुधर रही थी, सुधरी नहीं सुधर रही थी। अब स्थिति सुधर ही रही थी, अमेरिका में गृह युद्ध खुल जाता है। जैसे स्थिति सुधर रही थी, अमेरिका में गृह युद्ध खुल गया। अब ब्रिटेन क्या कर रहा है, अमेरिका से ही कपास ले रहा है, वो कपास नहीं ले रहा भारत से। अब क्या हो रहा था, थोड़ा बहुत जो कपास गया गया, थोड़ा बहुत पैसा आया आया, अब सब चीज़ बंद हो गई। ब्रिटेन सीधा अमेरिका से कपास लेने लग गया। अब स्टार्टिंग हो गई किसकी, एक वॉर की, एक दंगे की, जो स्टार्ट हुआ दक्कन दंगा। अब इसको दक्कन दंगा क्यों बोलेंगे, क्योंकि दक्कन में हुआ है, ठीक है, इस कारण इसको दक्कन दंगा। ये स्टार्ट हुआ आपका 12 मई 1875। उस टाइम का दोस्तों सबसे बड़ा दंगा इसको बोला गया, उस दौर का सबसे बड़ा दंगा आप इसको बोल सकते हैं, ठीक है, सबसे बड़ा दंगा आप इसको बोल सकते हैं। इसका मतलब तो ज़्यादा हो जाएगा। अब क्या हुआ, 12 मई 1875 में स्टार्ट हुआ। और ये आपको पता होगा पुणे की एक जगह है, पुणे की एक जगह कौन सी है, सूपा। पुणे की एक जगह से सूपा से स्टार्ट हुआ और अहमदनगर तक ये विद्रोह फैला। अभी बताऊंगा इस विद्रोह में क्या था, ठीक है। अहमदनगर तक ये विद्रोह फैला और करीब पैंसठ हजार वर्ग किलोमीटर में विद्रोह फैल गया था। पैंसठ हजार वर्ग किलोमीटर में विद्रोह फैला। पुणे के सूपा से स्टार्ट हुआ, अहमदनगर तक ये विद्रोह अच्छे तरह से स्प्रेड हो चुका था, फैल चुका था। अब क्या कर दिया किसानों ने, क्या कर दिया, साहूकारों को मारना स्टार्ट कर दिया, जमींदारों को मारना स्टार्ट, साहूकारों और सॉरी अंग्रेजों को इन्होंने मारना स्टार्ट कर दिया। साहूकार, और कोई अंग्रेज दिखता था तो उसको भी टपका देते थे, ठीक है। साहूकारों के बंगलों में घुसे ये, साहूकारों को मारा और उसके क्या कर दिए, खेत जला दिए इन्होंने, खेत जला दिए। और इन्होंने क्या करा, प्लस में गोदामों को लूट लिया, अन्ना घर गोदामों को क्या कर लिया इन्होंने, लूट लिया, खेतों को जला दिया इन्होंने। उसके बाद इन्होंने अगर कोई अंग्रेज दिखता है तो उसे भी मारा है, ठीक है। तो यही सबसे बड़ा दंगा कहलाया था 12 मई 1875 में आपका दक्कन दंगा, ठीक है। किसानों ने बहुत इसमें लड़ाई करी अच्छे से। और इस जो ये चीज़ हुई थी इसमें क्या हुआ, आपके बहुत सारे साहूकारों की मृत्यु हो गई और यहीं पे ये चैप्टर क्या होता है, फिनिश। आपको चैप्टर एकदम टिप पे हो गया होगा, ये मेरी गारंटी है, ठीक है ना। फर्स्ट पार्ट और यही हमारा सेकंड पार्ट था। तो मैंने अपना वादा पूरा करा, चैप्टर को एकदम टिप पे करा दिया, एकदम आपके टिप पे हो गया होगा। और प्लस में बस आपको हल्का सा अगर रिवीजन करने की मौका मिले तो रिवीजन कर लेना, एकदम आपके टिप पे हो जाएगा चैप्टर। पहले ही हो चुका है लेकिन थोड़ा सा रिवीजन कर लोगे तो बहुत अच्छे से हो जाएगा, ठीक है। तो ये सेकंड पार्ट भी, सेकंड पार्ट में पूरा चैप्टर फिनिश हो जाता है। तो आप भी क्या करें, मेरा वादा पूरा हो तो आप भी अपने वादे को पूरा करें, लाइक कमेंट सब्सक्राइब कर दें। Thank you.